यहाँ पे हमें p of x एक पॉलिनोमियल है जो कि दिया हुआ है x cube plus two x square plus c times x plus ten के बराबर। और हमसे पूछा गया है कि फॉर what c, किस c के लिए is x minus five a factor of p of x। किस c की वैल्यू के लिए ये जो x minus five है, ये लीनियर पॉलिनोमियल, ये इस दिए हुए पॉलिनोमियल p of x का फैक्टर होगा। तो यहाँ पे सबसे पहली बात ये दी हुई है कि x minus five को हमें p of x का फैक्टर बनाना है, का फैक्टर होना चाहिए। और अगर x minus five p of x का फैक्टर है, यानी कि x minus five p of x को कंप्लीटली डिवाइड कर रहा है, यानी कि दूसरे शब्दों में बोलूं तो x minus five p of x को एकदम अच्छे से बिना रिमाइंडर छोड़े डिवाइड कर रहा है, यानी कि इसका मतलब हुआ कि जो हमारा रिमाइंडर होगा, रिमाइंडर होगा जब हम p of x को x minus five से डिवाइड करेंगे वो ज़ीरो के बराबर आ जाएगा। अब रिमाइंडर ज़ीरो होगा, ये चीज़ हमें पता चल गई। तो इसका हम रिमाइंडर पता कैसे करेंगे? अगर हम इस p of x को x minus five से डिवाइड करेंगे तो हमें रिमाइंडर पता कैसे चलेगा? ये हमारा सेकंड स्टेप होगा कि रिमाइंडर पता करना, और जो भी रिमाइंडर की वैल्यू आएगी वो ऑब्वियसली c की टर्म्स में ही आएगी, क्योंकि c की वैल्यू भी हमें पता नहीं है। तो उस चीज़ को हम लोग ज़ीरो के बराबर करके फिर c की वैल्यू निकाल देंगे। इतना अब मैंने कह दिया है, तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को एक बार पॉज कर दें और इसे ज़रूर एक बार खुद से ट्राई करें। तो चलिए अब हम इसे मिलके देखते हैं। तो रिमाइंडर कैसे पता चलेगा? तो रिमाइंडर पता करने के लिए हम लोग यहाँ पे polynomial, polynomial remainder, remainder theorem का, polynomial remainder theorem का यूज़ करेंगे, जो कि हमें बोलता है कि अगर हमें एक पॉलिनोमियल p of x दिया हुआ है और इसे हम एक लीनियर पॉलिनोमियल मान लीजिए x minus ए से डिवाइड करें, तो इस केस में जो हमारा यहाँ पे रिमाइंडर होगा वो p of a के बराबर होगा। अब यहाँ पे x minus ए की जगह है यहाँ पे x minus five, यानी कि a की वैल्यू तो फाइव है, इतना हमें पता चल गया। तो रिमाइंडर पता करने के लिए चलिए हम p of five calculate करते हैं। तो वो हो जाएगा हमारा फाइव का क्यूब प्लस टू टाइम्स फाइव का square plus of plus of c times c times five plus of ten. तो इसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव क्यूब यानी कि one hundred and twenty five plus five का स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव टाइम्स टू यानी कि फिफ्टी, और प्लस टेन तो है ही, प्लस टेन और फिर प्लस सी टाइम्स फाइव यानी कि फाइव सी।
फाइव सी यहाँ पे आ जाएगा। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, ये हो जाएगा इक्वल टू 125 प्लस 50 हो गया 175 प्लस 10, यानी कि 185 प्लस 5 टाइम्स 5 टाइम्स सी। यहाँ से हमें ये जो वैल्यू है ये हमारी रिमाइंडर हो जाएगी, रिमाइंडर हो जाएगी। अब इस रिमाइंडर को हमें इक्वल टू ज़ीरो करना है क्योंकि हमें x माइनस फाइव को p of x का फैक्टर बनाना है। अब अगर 185, 185 प्लस 5c ये अगर ज़ीरो के बराबर होगा तो दोनों साइड अगर हम लोग 185 सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो 5c की वैल्यू नेगेटिव 185 आ जाएगी, और अगर अब दोनों साइड 5 से डिवाइड कर देंगे तो c की वैल्यू नेगेटिव 185 डिवाइडेड बाई 5 आ जाएगी। ऊपर नीचे अब अगर हम लोग 5 से डिवाइड कर दें तो ये हो जाएगा 5 वन ज़ा फाइव, यहाँ आ जाएगा 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन और 5 सेवन ज़ा थर्टी फाइव, यानी कि नेगेटिव थर्टी सेवन, यानी कि जो c की वैल्यू है वो हो जाएगी नेगेटिव थर्टी सेवन के बराबर। अगर c हमारा नेगेटिव थर्टी सेवन हो गया तो ये पॉलिनॉमियल x माइनस फाइव से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा, यानी कि x माइनस फाइव इस दिए हुए पॉलिनॉमियल का फैक्टर हो जाएगा।